Hello friends, welcome to our channel जिसका नाम है Profit Traders. तो दोस्तों आज के पंप की वजह क्या थी? ओके, सब लोग ऑलमोस्ट यही सोच रहे होंगे, तुम जाके कॉइन टेलीग्राफ के ऊपर आर्टिकल भी देखोगे तो कोई वजह नहीं है, कोई ढंग की वजह नहीं है कि आज का पंप क्यों आया। अब ये वजह इन लोगों के पास नहीं है, बट अगर तुम ये चैनल फॉलो कर रहे हो, ओके, और तुमने चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है तो तुम्हें पता है कि भैया ये पंप आना ही था। ये पंप की वजह जो है वो बहुत बहुत सिंपल थी। हम लोग यहाँ से बोल रहे थे कि बिटकॉइन को जो है वो ये ग्रीन लाइन के पास जाना है, एक बार इस ग्रीन लाइन के पास आया, उसके बाद हमें जो है वो एक फेक आउट ऊपर की तरफ देना है, और वही यहाँ पे हो रहा है। एक चीज अगर तुम यहाँ देखोगे तो हम लोगों ने आज का भी जो एक बहुत अच्छा पंप दिया वो एक रेजिस्टेंस के पास गया, वहां से विक देखने के लिए भी मिल रही। बड़ी सिंपल सी वजह है, मैंने वही बोला, बहुत सारी लिक्विडिटी जो है वो S M A two hundred के ऊपर पड़ी है। ओके, ढेर सारी लिक्विडिटी। देखो हर कोई जब ट्रेड लेता है ना तो वो ऐसा ट्रेड लेता है, मतलब मैं वो गैम्बलर्स की बात नहीं कर रहा हूँ भैया जो fifty x hundred x leverage कर देंगे और आ, क्या कहते हैं किस्मत आजमा लेंगे, <laughs> नहीं वैसा नहीं। बट जो प्रोफेशनल ट्रेडर्स है वो क्या करते हैं, हमेशा उस स्पॉट के ऊपर वो शॉर्ट या लॉन्ग लेते हैं जहां से वो रिस्क टू रिवॉर्ड मैनेज कर सके। ओके, उनको बड़ा सिंपल सा फंडा है, एस एम ए टू हंड्रेड के ऊपर जो है वहां पे ट्रेड लो, स्टॉप लॉस जो है उससे थोड़ा ऊपर रखो। और ये जो बड़े वेल्स होते हैं ना, ये बहुत स्मार्ट होते हैं। अब ये क्या करते हैं, उन सबको पता है कि स्टॉप लॉस जो है वो हर किसी का यहीं पड़ा है, तो चलो यहाँ तक जो है वो विक ऊपर तक खींच दो ताकि अट्ठाईस उनतीस हजार डॉलर्स, प्रॉब्ली तीस हजार डॉलर्स तक जो एक पंप दे दो। उससे क्या होगा कि जितने भी शॉर्ट ट्रेडर्स बैठे हैं वो मार्केट से बाहर। ओके, और जैसे ही प्राइस यहाँ आया हर किसी को, इनफैक्ट आज ही देख लो, बहुत से लोग ऐसे होंगे जो आज बोल रहे होंगे कि भैया मैं बुलिश हूँ, लॉन्ग ले रहे हैं, ये करते हैं वो करते हैं। नहीं, <laughs> ओके, सो ऐसे सिचुएशन में तुम बुलिश नहीं होते। बुलिश कब होते हैं? जब हम लोगों को पता था कि हमारे प्राइस जोन में प्राइस आ गया, भैया पकड़ लो यहाँ पे। ओके, दूसरी चीज, हम लोगों ने बुलिश वीकली कैंडल क्लोज कर दी है, जो बहुत अगेन अच्छी बात है। और ये तो अभी शुरू हुई है यार, सो मुझे नहीं लगता कि यहाँ पे इतना स्ट्रेस लेने की जरूरत है। हम लोग डेफिनेटली ये उनतीस तीस हजार तक जाएंगे और जितने भी लोग वहां पैसा लगा के बैठे हैं उनका पैसा लेके वापस आएंगे। अगेन मैंने वही कहा, तुम्हें अगर शॉर्ट ओपन करना है, मैं यूजुअली नहीं करता हूं, मैं ALTCOINS में ट्रेड ढूंढूंगा, बट अगर शॉर्ट ओपन करना है तो मेरे भाई उनतीस हजार डॉलर एक बहुत अच्छी जगह है। Okay, at the end of the day हमें वापस सत्रह हजार, सत्रह हजार नहीं, बीस हजार डॉलर्स तक आना ही है। बट वो ये नहीं कि हम लोग दो हफ्ते चार हफ्ते में आएंगे, वो दो महीने चार महीने के बाद भी आ सकते हैं, बट वो डेफिनेटली आना ही है। तब तक ये छोटे छोटे ट्रेड्स लो और पैसा बनाते रहो।
ओके सो अगेन बहुत अच्छा पुश था, सत्ताईस हजार पांच सौ डॉलर्स के करीब। अगर हम लोग लिक्विडेशंस देखें तो प्रॉब्ली इसमें थोड़े बहुत लिक्विडेशंस भी मिले होने चाहिए हमें। <laughs> ओके बट ओवरऑल जो मूव था वो बहुत बहुत सॉलिड था और ऑलमोस्ट चार से पांच परसेंट का मूव जो है वो एक ही दिन में आ गया, और वो भी सिर्फ एक बुलिश वीकली कैंडल के क्लोज में। ओके सो यहाँ पे थोड़ा देर अगर हम थोड़ा मतलब थोड़ा टाइम और रुकेंगे तो हम लोग डेफिनेटली एक अच्छा खासा मूव देख सकते हैं। तो यहाँ तुम देख सकते हो एक मिलियन डॉलर्स जो है ये तो चल एक घंटे का है, चौबीस घंटे में सिक्सटी वन मिलियन डॉलर्स जो है वो लिक्विडेट हुआ है शॉर्ट्स पे, और फोर्टी वन डॉलर्स लॉन्ग्स वाले कैसे लिक्विडेट करवा सकते हैं ये मुझे बिल्कुल नहीं पता, बट चौबीस घंटे में चलो इन लोगों ने भी लिक्विडेशंस कराए हैं। तो तुम देख सकते हो हंड्रेड एंड टू मिलियन डॉलर्स जो है वो लिक्विडेट हुआ है। उसके अलावा अगर हम लोग ट्रेडर्स देखें कि अब क्या कर रहे हैं, क्योंकि मूव एक अच्छा खासा आ गया। मैंने लॉन्ग तभी बोला था जब हम लोगों ने देखा था कि बिटकॉइन बुरी तरह गिरा था और ये लोग स्टिल लॉन्ग से एक्यूमुलेट कर रहे थे। सो अब जब एक अच्छा खासा मूव आ गया है तो तुम देख सकते हो लॉन्ग्स अभी भी थोड़े बढ़ रहे हैं। स्टिल रेशो जो है वो उतना बुरा नहीं है कि यहाँ पे लॉन्ग्स लिक्विडेट हो, बट ये ट्रेडर्स जो है वो अभी भी लॉन्ग के साइड पे ही है। ओके, ये अपना Binance वाले हैं, और अगर हम लोग ये जीएमएक्स वाले देखते हैं तो उनका भी देख लेते हैं, क्योंकि वो भी अगर हम लोगों ने लास्ट टाइम देखा था तो पंद्रह सोलह मिलियन डॉलर्स जो था वो लॉन्ग्स में था और सिर्फ छह सौ सात सौ के जो था वो शॉर्ट्स में था। और अभी भी अगर तुम देखोगे तो चौदह मिलियन डॉलर जो है वो लॉन्ग में है, शॉर्ट्स में सिर्फ और सिर्फ आठ सौ के के अराउंड है। सो स्टिल अभी भी टाइम है, हम लोग एक अच्छा खासा लॉन्ग मूव या तीस हजार डॉलर्स की तरफ मूव यहाँ से डेफिनेटली देखने वाले हैं। ओके, उसके बाद अगर हम लोग ओवरऑल मार्केट देखते हैं तो 1.7 ट्रिलियन डॉलर्स पे है, एक परसेंट मार्केट जो है ऊपर है। हम लोग स्टिल फेयर में है, सो डरने जैसा कुछ नहीं है। बिटकॉइन तुम देख सकते हो फिलहाल एक परसेंट, बट वीक में हम लोग जो है वो सात परसेंट ऊपर आ चुके हैं। ethereum वापस उसी जोन में आ गया <laughs> सोलह सौ तीस, सो ethereum वापस वही है। BNB जो है उसने कुछ खास मूव नहीं दिखाया, दो सौ पंद्रह डॉलर्स पे BNB है। कुछ टोकन्स जो बहुत अच्छी खासी रैली कर रहे हैं उसमें तुम देख सकते हो एक्सईसी, ChainLink, और मतलब मैं इससे ज्यादा और कुछ नहीं बोल सकता हूँ यहाँ। आई थिंक इस वीडियो में या इस वीडियो में किसी एक वीडियो में मैंने पहले भी बात की थी, ये टोकन को इग्नोर मत करो। और अगर तुम लोगों ने सुना होता तो अभी भी दस परसेंट प्रॉफिट जो है वो एक हफ्ते में इजीली ये टोकन ने बना के दे दिए होते। एक हफ्ते में चौदह परसेंट का मूव इस टोकन ने दिया है। टॉन कॉइन भाई पचास परसेंट, छह परसेंट ये ऊपर है। स्टिल मैं वही कहूंगा, डिप में बाय करो, चेज करने मत जाओ। ओके, जीएमएक्स ये अच्छा टोकन है, चौंतीस डॉलर्स पे एक बहुत अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटी है। सो अगेन टोकन जो है वो स्टिल अच्छा कर रहे हैं, मार्केट जो है वो ठीक है, बट अभी बहुत मूव्स आने बाकी है। सो मैं वही कहूंगा कि ये सिर्फ और सिर्फ एक्यूमुलेशन जोन है, यहाँ पे प्रॉफिट टेकिंग या डरने जैसा कुछ नहीं है। ओके।
सो uh, लेकिन फाइनेंशियल एडवाइस नहीं है, सो बिल्कुल अपनी रिसर्च जरूर करना। जहां crypto एक परसेंट ऊपर है वहां स्टॉक मार्केट साइडवेज है। इनफैक्ट काफी सारे टोकन्स की तो पिटाई भी, सॉरी स्टॉक्स की पिटाई भी हुई है। सो स्टॉक मार्केट में कोई खास मूव नहीं है। उसके अलावा जैसा कि मैंने अभी भी बोला, कोई वजह नहीं है प्राइस के ऊपर जाने की, लेकिन लोग जो है वो जबरदस्ती की कहानियां बना रहे हैं। जैसे सीपीआई के नंबर्स अच्छे आ गए, इंस्टीट्यूशंस का इंटरेस्ट है वो हम सबको पता है, बिटकॉइन की सप्लाई जो है एक्सचेंजेस के ऊपर बहुत गिर गई है। सो ये एक बहुत अच्छी वजह है और हम लोग अभी भी जो है वो फियर में है। सो अगेन वही मैं कह रहा हूँ कि अच्छा टाइम है, एक्यूमुलेट करो। और एक चीज और, अब यूएस के ऊपर जो है वो हर साल का कुछ 1.6 ट्रिलियन डॉलर्स का सिर्फ और सिर्फ इंटरेस्ट है, 1.6 ट्रिलियन डॉलर्स का। सो लोग ऑटोमेटिकली इस चीज को समझेंगे और भैया गवर्नमेंट बॉन्ड्स में पैसा वेस्ट करने की जगह वो लोग crypto या फिर गोल्ड या फिर स्टॉक मार्केट में आएंगे। ओके, उसके अलावा जैसा कि हम लोगों ने बात की, आउटफ्लो जो है वो काफी बढ़ गया है। सो भैया एक्सचेंज से सिर्फ टोकन्स बाहर जा रहे हैं, वापस कुछ नहीं आ रहा। ओके, और अगेन ये सब चीजें बहुत अच्छी है, बट अगर हम लोग अब ट्रेड की बात करें बिटकॉइन में, अगेन मैंने बोला मेरा आर्बिट्रम में ट्रेड था कल, हम लोगों ने जो है वो यूएस नियो में ट्रेड हम लोगों ने पकड़ा। सो यहाँ तो अगर देखोगे आर्बिट्रम भी हम लोगों ने कुछ पॉइंट सेवन सिक्स पे पकड़ा था, फिलहाल पॉइंट एट टू पे आ गया। सो इजीली इसमें भी जो है हम लोग यहाँ से अगर देखें तो ये पॉइंट सेवन सिक्स के अराउंड हम लोगों ने जैसे पकड़ा था और महज सिर्फ दो से तीन दिन के अंदर दस परसेंट के प्रॉफिट्स ऑलरेडी बन गए हैं। अब मेरा स्टॉप लॉस कहाँ है? अब मेरा स्टॉप लॉस जो है वो बेस के ऊपर आ गया है। ओके, प्रॉफिट्स ठीक है, मैंने वही कहा मुझे अभी इतनी जल्दी नहीं है प्रॉफिट्स की। इनफैक्ट अगर ये 92 सेंट्स पे जाता है तो मैं वहां इसे क्लोज कर दूंगा। दूसरी बात रही अब नियो की, तो नियो भी अगर तुम देखोगे तो हम लोगों के कल के जोन से आज वो ढाई परसेंट ऑलरेडी ऊपर है। सो उसमें भी अच्छे खासे प्रॉफिट्स है। अगर तुमने ये दोनों ट्रेड्स मिस किए हैं तो तुम लोगों के लिए ये तीसरा ट्रेड है जो बहुत बहुत सॉलिड है। सो ये ट्रेड है माना। अब माना में अगर तुम देखोगे तो टोकन जो है ना वो एकदम अपने बेस के ऊपर बैठा है। सो यहाँ पे हम लोगों ने ये टोकन का बेस देखा, यहाँ पे हम लोगों ने ये टोकन का बेस देखा, ये एक डबल बॉटम देखा, ये एक बिगर डबल बॉटम देखा। सो अगेन माना और मेटा ये दोनों फ्यूचरिस्टिक अप्रोचेस है और इनका फ्यूचर बहुत बहुत स्ट्रांग है। सो मेरे भाई ये एक और परफेक्ट ट्रेड होगा जहां पे हमारा स्टॉप लॉस जो है वो उनतीस सेंट्स के नीचे रहेगा, क्योंकि हमें पता है उनतीस अगर टूटा तो ये वापस अड़तालीस, अट्ठाईस सेंट्स के ऊपर जाएगा। सो एग्जैक्ट इस स्पॉट पे हम लोग पकड़ेंगे और हमारा पहला टारगेट जो है वो रहेगा थर्टी सेवन सेंट्स। ओके, वहां पे हम जो है वो पोजीशन वापस से रिवाइज कर सकते हैं, बट अगर तुम देखोगे तो ये तुम्हें क्विकली थर्टी टू परसेंट के गेन्स जो है टोकन देने वाला है। ओके, और स्टॉप लॉस एग्जैक्ट इसके नीचे, क्योंकि गया तो एक दो परसेंट और अगर आया तो चालीस परसेंट। बट बार बार मैं वही कह रहा हूँ, ये कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं है, सो अपनी रिसर्च जरूर करना और उसके बाद ही बाय करना। But I think risk free trade जो है वो इसे ही कहते हैं। ओके, तो ओवरऑल जो है वो चीजें अच्छी है। मुझे नहीं लगता कि आज की वो अपवर्ड विक से हमें डरने की जरूरत है। At the end of the day week खत्म होने में बहुत टाइम है और हम लोग एक बहुत अच्छी वीकली कैंडल होपफुली इस वीक भी क्लोज करेंगे। ओके, तो चलिए आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। तुमसे कल मुलाकात होगी दोस्तों। Thank you so much.